नमस्कार, बहुत स्वागत आपका इस डिबेट में। पत्रकार जी आपको नमस्कार। और पत्रकार जी ये बताइए कि मध्यप्रदेश गए 75 साल के कामों को केजरीवाल जी गिनवा तो रहे हैं, लेकिन ईडी के समन को क्यों नहीं गिनवाया? कह रहे एक बार फिर से पत्रकार जी, मैं आपको एक बार फिर से बोलूंगी कि आप बताइए, क्या ये कट्टर ईमानदार नेता है जिन्होंने पूरे देश को बर्बाद करने का काम किया है? देश के साथ साथ राजधानी delhi की जो शोभा है वो देश से जुड़ी हुई है, और ऐसे उन्होंने delhi के सत्ता में विराजमान तो हो गए, लेकिन इसमें बदनाम कर दिया, शराब पिला दिया, शराब बहा दिया। ऐसे में बताइए, कट्टर ईमानदारी का सर्टिफिकेट बांट रहे हैं, गठबंधन के हिस्सेदार होने के बावजूद कह रहे हैं कि क्या दिया दोनों पार्टियों ने। मध्यप्रदेश गए हैं जहां पर मामा की डंका भी बज रही है, कह रहे हैं क्या दिया पार्टियों ने। सत्तर साल, सत्तर साल मतलब कांग्रेस, जाहिर सी बात है BJP तो बाद में आई है। तो ऐसे में क्या आपको भी लगता है कि ये बहुत ईमानदार हैं, कट्टर देशभक्त हैं और कह रहे हैं कि हम फ्री देंगे सब कुछ? मध्यप्रदेश में भी फ्री का ऐलान कर दिया, आज आपकी क्या टिप्पणी?
देखिए, ऐसा है कि बहुत स्पष्ट बता दें कि सब चीज़ फ्री नहीं दे दी जा सकती है। इन्होंने फ्री के लिए कहा मगर दिया नहीं। इन्होंने या तमाम दलों ने, आपको बताना है अभी यूरोप के एक देश को यूरो से भी हटना पड़ा, यूरो करेंसी से भी हटना पड़ा। उस देश ने क्या किया, अपने उनको पेंशन, अपने हर एक को वो, और उसके राष्ट्राध्यक्ष ने जब वर्ल्ड बैंक ने सलाह दी तो मानने से मना कर दिया। देश की स्थिति बहुत बुरी हो गई, इकोनॉमी बहुत बुरी हो गई।
हम्म।
इन्होंने भी कहा है मगर दिया कहीं कुछ नहीं। इन्होंने कहा फ्री स्वास्थ्य, कुछ नहीं, पहले से हॉस्पिटल थे, हर वार्ड में बने थे पहले से, और delhi नगर निगम ने बनाए थे जब उसमें जनसंघ आई थी, अनवर अली देहलवी वगैरह लोग थे।
हाँ। हाँ। हम्म।
ब्रह्म प्रकाश जी बहुत कुछ कर गए हैं, जो चीफ मिनिस्टर थे कांग्रेस से, शीला दीक्षित कर गए हैं, जिनको अब आदरणीय कहा जाना चाहिए।
हम्म।
अब पता चल रहा शीला दीक्षित ने, ब्रह्म प्रकाश जी ने, खुराना जी ने बहुत कार्य किया था। आपको बता रहे हैं जो फ्री स्वास्थ्य और फ्री एजुकेशन का, ये BJP की वहाँ पे नगर निगम में जब सरकार बनी, सबसे पहली सरकार बनी, तो अनवर अली देहलवी थे, एक मुस्लिम थे, मैं आपको बता दूं, उन लोगों ने शुरू किया था।
हम्म।
वो सब बाकायदे रूम वूम सब बने थे। इन्होंने क्या किया, सिर्फ बाहर एक हल्की सी पेंटिंग करा दी और एक वो प्लास्टिक की वो लगा दी, थोड़ा सा बस चेंजिंग कर दिया, थोड़ा सा ये कह दिया कि जा कपड़े वपड़े स्टाफ ठीक से पहन के आए, बस ये इन्होंने किया। थोड़ा फर्श वर्श ठीक करा दिया। और दीवालों में इन्होंने क्या किया, प्लास्टिक की सीट लगवा दी, तो ऐसा लग रहा था दीवारें नई हो गई, जबकि दीवारें वही सीमी हुई। इन्होंने कुछ भी नहीं, कोई बड़ा हॉस्पिटल नहीं बनवाया, कोई बड़ा स्कूल नहीं बनवाया, कोई रोड नहीं बनवाई। इन्होंने क्या बनाया, शीश महल बनवा दिया। अब देखिए क्या है, आपको बता दें कि शख्स ने क्या किया। इसने क्या किया, सीट बांटने पे इतना पैसा लिया गया, इतना पैसा लिया गया कि पूछो नहीं। delhi में आके शराब ठेके देने पे खूब पैसा लिया, तीन सौ अड़तीस करोड़ का तो लिया ही, साथ में पंद्रह सौ करोड़ रुपए का शराब नीति के बाद भी घोटाला है, अभी आएगा।
हाँ। ठीक है।
ये आदमी एक्चुअल में हो गया है, इसे कहता था मैं कट्टर ईमानदार, बड़ा लंबा कट्टर शब्द कहता है। शब्दों के बोलने का, शब्दों के चयन का, कहाँ रुकना है, ये केजरीवाल से सीखना चाहिए। दो लोग थे, एक बिहार का नटवर लाल थे, उनका भी बोलने की स्टाइल बड़ी।
हम्म।
दूसरा एक मुंद्रा थे, जिनसे इनके परिवार के बहुत अच्छे संबंध थे। मुंद्रा ने भी क्या किया, बीआईसी पूरी खरीद ली थी। अब उसके बाद ये आए, ये अपने को अभी तक बोलते थे मैं कट्टर ईमानदार, सिसोदिया के लिए बताते थे कट्टर ईमानदार। अब इनका कट्टर ईमानदार लोग तवाए हुए हैं, लोग इनसे कह रहे हैं। और केजरीवाल इतने समझदार हैं, जब उनको सम्मन मिला तब से बाहर नहीं निकला दो दिन तक, अंदर आ, फिर कार में छिप करके अगला गया, पैर कांप रहे थे।
हाँ हाँ। हाँ।
अब केजरीवाल कहीं जाते हैं थोड़ा सा दूर डेढ़ हाथ के फासले में रहते हैं, क्योंकि एक पागल एक बार आया था, इनको जीप से कुछ बोला और उसने तो इतने समझदार थे, मफलर बांधे रहते थे, उससे लेयर नहीं आ सकती। दूसरी बात, कांग्रेस का सिंबल नहीं बन सकता है अगर मफलर बांधे रहे, पता नहीं कोई आ जाए कांग्रेस का सिंबल चिपका दे। तो केजरीवाल बड़ा अलर्ट हो गया है, बहुत बच के चलता दूर से। अभी कार का काफिला लेके गया, इतना प्रदूषण हो गया कि पूछो ना, उसमें चार पांच गाड़ियां खराब थी, उससे काला इतना धुआं निकल रहा था कि पूछे नहीं। क्या है ये आजकल दूर दूर रहते हैं, आपने सुना होगा आधे हाथ के फासले में एक डेकोरम होता है, बॉडी लैंग्वेज में, पर्सनालिटी डेवलपमेंट में पढ़ाया जाता, आधे हाथ का। ये जो है पांच हाथ के फासले में रहने लगे। कोरोना में कहा जाता था दो फुट का फासला हो या दो कदमों का, ये पाँच, हाँ, दो गज की दूरी।
दो गज की दूरी।
ये क्या है, ये पांच गज की दूरी खड़े होते हैं कि किसी का हाथ भी हो तो वहां तक पहुंचे ना, कोई कांग्रेस का सिंबल ना बना दे। इतना इनको कांग्रेस के, अब ये इतने दहशत में है, सम्मन के बाद निकले नहीं। अब इनका कट्टर ईमानदार जो है वो शब्द समझ लीजिए इनके लिए लेने तो कट्टर ईमानदार। अब इन्होंने चूंकि जान गए, सब लोग जान गए कट्टर ईमानदार, अब इन्होंने नया शब्द निकाला कट्टर देशभक्त, कट्टर देशभक्त।
हाँ।
अब ये देशभक्त बन रहे हैं। अरे भाई ये कहाँ से देशभक्त हो गया? अगर ये देशभक्त है तो इस्तीफा दे देता। ये हम आपको बता रहे हैं कोई भक्त नहीं है, ये सिर्फ एक का भक्त है, राघव चड्ढा का, किसी का भक्त नहीं है, किसी के लिए नहीं। ये सिर्फ आपको बताना है कि आज ने, आज अगले ने जब रोड शो किया तो तमाम वहां की पब्लिक पूछ रही थी इनका अगला एड्रेस क्या होगा, आप नेताओं से पूछ रही थी ये अब मिलेंगे कहां पर, तो बोले शीश महल में मिलेंगे क्या?
हाँ। अच्छा। हाँ।
तो लोगों ने कहा ये बता दिए कै नंबर के वो होगा।
हाँ।
तो लोग इनसे ये भी पूछ रहे थे कार्यकर्ताओं से कि शीश महल में मिलेंगे या वो मिलेंगे।
अच्छा, जेल का नंबर। हाँ।
कुछ ऐसे भी लोग हैं मध्यप्रदेश के, तो अभी राजस्थान भी गए थे, इंदरगढ़ के लोग बड़े मौजियल होते हैं, वो पूछ रहे थे किस रंग की टोपी लगाएंगे, क्या नंबर होगा, तो पूछ रहे थे।
हाँ। अच्छा।
अब आपको बताएं, कट्टर ईमानदार की जगह अगला शख्स अपने को क्या कह रहा है, कट्टर देशभक्त। कहते मैं अपनी जान भी दे दूंगा।
हाँ।
अरे जान तुम किसी के लिए नहीं दोगे, कोई सवाल ही नहीं उठता है। जान अगर तुमको देनी तो राघव चड्ढा के लिए दोगे या आदित्य ठाकरे को बुला करके, किसी के लिए जान अगला नहीं देने वाला है। जिसने पार्टी के लिए जान नहीं दी है तो वो किसी के लिए जान, तो ये कट्टर ईमान।
बिल्कुल,
दूसरी आपको बताना है इस व्यक्ति की कट्टर। अगला कहता था मैंने अपने एक मिनिस्टर, इनका वो एलएलएम नहीं था, एलएलबी नहीं था, झूठा हुआ हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का वकील था। कोर्ट ने आदेश किया कि ये फर्जी है, इसको निकाल बाहर करो, इसको जेल भेजो। ये आप साहब क्या कहें, मैंने उस उनकी डिग्री देख ली है, डिग्री असली है, इन्होंने डिग्री देख ली, ये सर्टिफाई कर रहा, आप समझ लीजिए। और मोदी जी की डिग्री के लिए क्या कह रहा, चौथा पास है, अनपढ़ राजा है, जबकि बाकायदे आज हाई कोर्ट ने बुरी तरीके इनको बेइज्जत किया जा रहा है।
हाँ।
एनजीटी में आज हाई कोर्ट ने फिर झाड़ा, परसों सुप्रीम कोर्ट ने झाड़ा, जिसको कोर्ट कह रही हो लगातार और कह रही कि कह दो कि हम नहीं चला पा रहे शासन, कह दो, कह दो भगवान भरोसे चल रहा।
बिल्कुल। मोदी डिग्री मामले में। हाँ। ठीक है।
हकीकत में ये व्यक्ति जो है ये सब जो कह रहा जान दे देंगे, जान नहीं देगा ये देश के साथ। अब ये कह रहा है मैं कट्टर देशभक्त हूँ। काहे का तू देशभक्त है? अगर तूने मिलिट्री के लोगों को मकान दे दिए हो, मिलिट्री के लोगों के लिए कुछ कर दिया हो, देशभक्तों के लिए कुछ किया हो, नहीं किया है, नहीं किया। तुमने बांग्लादेशी और रोहिंग्याओं को बसाया है।
हाँ।
देश के हित के लिए तुमने क्या किया है? तुम ये करते हो। एक शर्म की बात है कि 26 जनवरी के दिन अपनी फैमिली लेके राष्ट्रपति के पास वहां पर जाकर के जहां सलामी हो रही थी वहां मुख्यमंत्री होके इतनी बड़ी औकात हो गई, इतनी बड़ी हिम्मत हो गई कि वहां बैठोगे, एक छोटे से राज्य के मुख्यमंत्री। दूसरी आपको बताना है, ये शख्स ना कोर्ट को कुछ समझता ना सुप्रीम कोर्ट को कुछ समझता, ये सबसे सुपर है। कई मुख्यमंत्री जेल में रहे, अगला अपने आगे कुछ मानता ही नहीं, अपने को इतना सुपर। आज कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने क्या कहा सुनिए एनजीटी मामले में कि अगर आप में योग्यता नहीं, आप योग्य नहीं है, बहुत पढ़े लिखे आदमी को कहना है योग्य नहीं है, और नेबिल जस्टिस कहना है, आप समझ लीजिए इनकी सरकार इनको आप योग्य नहीं, मतलब कहना नहीं चाहिए। पढ़ा लिखा गमार एक शब्द कहा जाता है गांव में, दिल्ली के गांव में पढ़ा जाट लोग कहते हैं अरे पढ़ लिख करके भी गंवार है।
हाँ बिल्कुल।
कुछ पढ़े लिखे बहुत अच्छे होते हैं। हम आपको बताना है ये एक पढ़ा लिखा कुछ अलग ही आदमी है। और इसकी पट्टी किससे, कक्षा नौ पास, जो नौ तक नकल से पास हुआ, और इनके कुछ साथी ये हैं, वो मशहूर हैं, नकल में पकड़े भी गए, बाद में पैर छू करके वो एग्जाम पास हो गए। इनके जो साथी हैं, ऐसे कई साथी हैं जो नकल में पकड़े गए, कोई टिकट ब्लैक करता था। अब आपको बता रहे हैं इन्होंने क्या किया है कि सिर्फ पैसे लेकर के टिकटें दी गई हैं। अभी देखिए क्लियर होगा, पैसे वहीं गए हैं जहां से बहुत बड़ा पैसा मिला हो, पार्टी को फंड मिला हो, चंदा दिया हो। गोवा के चुनाव के लिए इन्होंने बहुत चंदा लिया था शराब वाले में, बाकायदे इनको दिया गया और कई करोड़ रुपए का मामला है, कई करोड़ रुपए का। इन्होंने क्या किया है कि जहां से पैसा मिल गया, भारी चंदा मिला, वहां ये गए और अपने प्रत्याशियों के भी, अब आपको बताना है ये जहां पर गए संजय दुबे के उसमें समर्थन में, इंदरगढ़ कस्बे में गए सेवड़ा सीट पर, और इन्होंने रोड शो किया। किसके साथ किया? मान के साथ।
ठीक है,
देखिए मान का क्या हुआ, मान से खर्च कराया, इतना ज़्यादा खर्च हुआ, हम आपको बता रहे हैं छः सात रोज से टेम्पो, गाड़ियाँ, स्कूटर, मोटरसाइकिल, लोगों को पेट्रोल भरा दिया गया।
बिल्कुल, हाँ,
पाँच पाँच लोगों से कह दिया गया था तुम चार आदमी लाओगे, तुम्हारे पास स्कूटर है तुम उसमें दो आदमी लाद के लाओगे, तुम्हारे पास टेम्पो है तुमको पैसे दिए जा रहे हैं खाने के लिए, आज जाते समय फिर तुमको बारह सौ रुपये दिए जाएंगे, पाँच सौ रुपये एडवांस। इस तरह से करके टेक्निकल अगले ने रैली को सफल करने की कोशिश की। अगले ने रैली निकाली, ऐसे ऐसे कर रहे थे तो लोग वहाँ पे मॉल ले रहे थे, अरे देख लो यार फिर तो ये देखने को नहीं मिलेगा, लोग कह रहे थे अरे वो आ गया शीश महल वाला, कोई बोल रहा था हवा महल वाला, समझे, कोई कोई कुछ कहे, कुछ लोग ये भी कह रहे थे बातों का महल वाला आया है, बातों के महल वाला।
अच्छा, अच्छा,
और कुछ लोग ये भी कह रहे थे, इनके देख रहे थे, इधर देखते थे उधर देखते थे, बोले ठीक ठाक है सब, ये भी देख रहे। और अगला आज दूरी बनाया था इसलिए, मगर आपको बताना पहली बार किसी शख्स को लोग बद्दुआ दे रहे थे, कहना नहीं चाहिए। हर आदमी यही कह रहा था भ्रष्टाचारी, शराब वाला, अरे गजब, इसका तो गिनीज बुक में नाम होना चाहिए, देख लो एक बार, एक बार देख लो। इसके बाद तमाम लोग कह रहे थे तुगलक, तुगलक कह रहे थे।
ठीक है, ठीक है, ठीक,
अब आपको बता रहे हैं वहां पे पूरा ये पैसे लेकर के जब बहुत बड़ा चंदा मिला है तब ये गए। और इन्होंने कहा क्या है कि 10 साल में दिल्ली और पंजाब में हम आ गए, तो वहाँ की जनता कह रही थी भैया वहाँ के लोगों को तो आपने बिल्कुल वो बना दिया। अगला वहाँ दिल्ली काली हो गई, दिल्ली का पानी काली हो गया, दिल्ली की हवा काली हो गई, दिल्ली के जंगल में अतिक्रमण हो गया, कोर्ट कह रहा, सब कुछ इन्होंने कर दिया, परिंदे दिल्ली नहीं जा रहे हैं, इतना प्रदूषण है दिल्ली में कि पूछो ना।
ठीक है, सुप्रीम कोर्ट से फटकार।
नोएडा ठीक है, फरीदाबाद ठीक है, तो आप समझ ले दिल्ली को बर्बाद किया, क्या यहाँ भी बर्बाद करने आओगे?
हाँ, हाँ,
दूसरा वहाँ के पब्लिक का ये भी कहना था कि पंजाब में पहले तो ड्रग कम मिलता था, अब तो तुम्हारी पार्टी के कार्यकर्ता, अब तो शराब तो खोली दी, साथ में ड्रग भी खुलेआम बिक रहा है, वहाँ की कोर्ट कर रही है, कह रहे एनआईए कह रही,
मतलब हर मामले में केजरीवाल यहाँ पर घिरते नजर आ रहे हैं।
गिरते नजर हर मामले में। इन्होंने एक चीज और बोली, सत्तर साल से कांग्रेस ने क्या किया, इनके खानदान का जो मकान बना वो कांग्रेस की मदद से बना। ये पहली बार जब चीफ मिनिस्टर बना तो कांग्रेस की मदद पे मिला, बना कांग्रेस की मदद पे। ये पहली बार अगर पैर छूने गए तो कांग्रेस के नेताओं के पास गए। इन्होंने खुद कांग्रेस के एक टॉप नेता का वो किया और चुपचाप मिलने गए, मैं पैर छूता है बहन जी मुझे माफ कर दीजिए। जेटली के पास पैरों पड़ने लगे थे मियाँ बीबी सब जेटली के पास। जेटली महान थे, बोले अरे तुम ये क्या कर रहे हो, तुम यार जमीन में लेट करके हमसे प्रणाम कर, चलो दूर रहो दूर रहो, तुम्हारी जो बात है मैं मान लूंगा। इस अगले सब कांग्रेस के बल पे हुआ, कांग्रेस और कांग्रेस ने इसके लिए त्याग किया, पार्लियामेंट में कांग्रेस ने धरना दिया, प्रदर्शन दिया, मगर नहीं, ये सिर्फ एक का एहसान मानते हैं, वो शिवसेना से, शिवसेना से वो जो एक लेडी आ गई थी, वो संजय सिंह को बड़ा सपोर्ट किया बस।
और कांग्रेस को ही आप बदनाम कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है,
और कांग्रेस का कुछ नहीं, कांग्रेस के बैसाखी में सख्त टिका हुआ है।
ठीक है,
अगर कांग्रेस, आपको बताना है, जैसे तब फांसी का तख्ता नहीं होता, अगर तख्ता खिंचा तो आदमी लटक गया। अगर कांग्रेस ने अगर अपना आधार छीन लिया तो आपको बताना है केजरीवाल को न जमी मिलेगा ना आसमां मिलेगा, केजरीवाल को तिहाड़ी मिलेगी। आज टीकमगढ़ की इंदर इंदरगढ़ कस्बे की जनता यही कह रही थी, देख लो आखिरी बार ये तिहाड़ का जाता हुआ आदमी जेल जाने से पहले किसी को देखना बड़ा शुभ होता है।
ठीक है। तो देखिए ये केजरीवाल का पूरा विश्लेषण आपने पत्रकार जी की जुबानी सुन ली, किस तरीके से आज मध्यप्रदेश गए, कांग्रेस पार्टी को बदनाम किया। जाहिर सी बात है आरोप प्रत्यारोप, लेकिन गठबंधन का हिस्सा है, लेकिन कांग्रेस के ऊपर ही प्रत्यारोप। और ऐसे कांग्रेस पार्टी कहती है कि इसी आदमी ने हमारा वोट खाया है, तो कांग्रेस पार्टी के लिए ये बागी होते दिखाई दिए। देखते हैं कब जेल जाएंगे या बचेंगे, या हो सकता है इनके ऊपर आरोप लगे वो झूठे साबित हो, हो सकता है आरोप सिद्ध हो जाए, अभी कुछ कहना मुश्किल है। तो बने रहिए, एक एक करके रोज केजरीवाल की कड़ी से आप सभी को हम रूबरू कराते नजर आएंगे। पत्रकार जी शुक्रिया आपका, आप सबकी जो भी राय हो ड्रॉप करें कमेंट।